C.E.N. News देश प्रदेश की ताज़तरीन खबों के लिए C.E.N. News को सब्सक्राइब करें और रहें पलपल की खबर से हर पल बाखबर बेस्ट फेसिलिटी और बहतरीन मैनेजमेंट के लिए पूरे मुंबई में हमेशा चर्चा में छाए रहने वाले चेंबूर जिमखाना में इन दिनों चुनावी महौल है रविवार 29 सितंबर को यहां नए मैनेजमेंट कमिटी का चुनाव है 1947 में इस थापित इस चेंबूर जिमखाना में इस वक्त लगभग साड़े तीन हजार मैंबर हैं जो अपना प्रतिनिधी चुनेंगे जिसके लिए दो पैनल मैदान में उतरे हैं जिन में से प्रगती परिवार पैनल का पलड़ा भारी नजर आ रहा है जब हमारी टीम ने मैंबर्स की राय जाननी चाही तो जादतर लोगों ने प्रगती परिवार पैनल के ही पक्ष में अपना मत प्रकट किया इन लोगों का कहना है कि प्रगती परिवार पैनल के लोगों की वज़े से ही चैंबूर जिमखाना में काफी बदलाव आया है और काफी प्रोग्रेस हुई है एक छोटे से स्ट्रक्चर में भव्य इमारत का रूप ले लिया है सुमिंग पुल, अच्छा ग्राउंड, जॉगिंग ट्रैक जैसी कई सुविधाय मेंबर्स के लिए प्रगती परिवार पैनल के लोगों की देन है इमबूर जिमखना का जो भी प्रोग्रेस हम लोगों ने देखा है, जो हुआ है इतने सालों से, वो काबिले तारिफ है और मैं अपील करूँगा कि यही पैनल को पापस रिएलेक्ट किया जाए भी थंपिंग मैजोरिटी हमारे मिस्टर बालकृष्ण बदावन जी प्रिजिदेंचल पोस्ट के लिए कंटेस्ट कर रहे है और उनके पूरे पैनल जिसका नाम है प्रगती परिवार उनको रिएलेक्ट करके उनको चिमबूर जिमखना की प्रगती का मौका दे दिया जाए बालकृष्ण जी वदावन जो प्रिजिदेंचल केंडिडेट है उन्होंने बहुत कुछ सयोग दिया है और इस पैनल की वज़े से और आगे भी परगती होएगी इसके लिए परगती परिवार नाम रखा है हम आसा करते हैं कि चेंबूर जिमखना और परगती होए और पर लाएं